Hello friends, GK Rajasthan के लाइव क्लासेस में आप सभी का स्वागत है। आप सभी लोगों को एक बार फिर से नमस्कार, गुड इवनिंग। आइए आज के लेक्चर में हम लोग computer के महत्वपूर्ण प्रश्नों को डिस्कस करेंगे और आज की श्रृंखला में आपके सामने 20 प्रश्न ऐसे हैं जो पिछली क्लास की तरह ही थोड़े घुमावदार तो होंगे, लेकिन हमें उम्मीद है कि आप सभी लोग इन सभी प्रश्नों को आसानी से कर सकते हैं अगर आप माइंड कंसंट्रेट करके अपना इन प्रश्नों को धैर्यपूर्वक पढ़िएगा। तो आइए आज की क्लास स्टार्ट करते हैं और आज आपके सामने पहला प्रश्न जो है वो ये रहा। इस प्रश्न में आपसे कह रहा है कि एक परिभाषा है जो वेबसाइट से अवैध रूप से मूवी डाउनलोड करने के लिए दिया जाता है, यानी दिए गए ऑप्शंस में से वो कौन सा वर्ड है या वो कौन सा शब्द है जिसके माध्यम से आप अवैध रूप से मूवी डाउनलोड करते हैं और उसका डिनोट करता है वो कौन सा वर्ड है। क्या पैरिटी है, प्लगाइरिज्म है, पायरेसी है या प्राइवेसी है? बताइए इसमें से कौन सा सही जवाब होगा। आप सभी लोगों को पता है आजकल मूवी डाउनलोड करते हैं आसानी से, यूट्यूब के माध्यम से मूवी डाउनलोड करते हैं, या आप लोग बहुत सारे चैनल देखे होंगे जहां पे आपको डबिंग मूवी दिखाई देती है, यानी मूवी का ओरिजिनल आपको क्वालिटी, ओरिजिनल will picture आपके सामने नहीं आती है। तो जब भी आप कोई डब्ड मूवी देखेंगे, डब्ड कह लीजिए या आप कह लें कॉपी मूवी, किसी पिक्चर का कोई डुप्लीकेट देखेंगे, तो जब आप डुप्लीकेट मूवीज देखते हैं और ये डुप्लीकेट मूवीज जब डाउनलोड की गई रही वेबसाइट से, मूवी जो कि उसकी कॉपी है, ओरिजिनल नहीं है, अगर वो कॉपी है तो आप बिल्कुल सही जवाब दे रहे हैं। आप लोग कह रहे हैं कि ऑप्शन सी करेक्ट होगा, बिल्कुल सही। उसको हम लोग क्या कहते हैं, पायरेटेड वीडियो है या फिर कहते हैं पायरेटेड मूवी है। और अब बात क्लियर हो गई कि डुप्लीकेट कॉपी ऑलवेज क्या कही जाएंगी, पायरेसी, यानी प्राइ आपके प्राइवेट पायरेटेड मूवीज या पायरेटेड वीडियोस को क्या कहा जाता है, पायरेसी। तो यहाँ पे क्लियर क्या वर्ड आ जाएगा, पायरेसी। क्लियर हो गया आपको, अब कभी कंफ्यूज ना होइएगा। अक्सर आप लोग डब्ड अरे डुप्लीकेट मूवीज देखते हैं या डाउनलोड करते हैं, तो अभी क्लियर हो जाएगा। चलिए क्वेश्चन नंबर सेकंड की तरफ चलते हैं। क्वेश्चन नंबर सेकंड में आपसे कह रहा है जानकारी की सामग्री किसमें जमा होती है, यानी मेमोरी डेटा रजिस्टर में, मेमोरी एड्रेस रजिस्टर में, मेमोरी अर्थमेटिक रजिस्टर में या मेमोरी एक्सेस रजिस्टर। इन चार ऑप्शंस में से कौन सा सही जवाब होगा जहां पर आपकी जानकारी की चीजें सेव की जाती हैं।
बताइए, नाम से अगर नाम को आराम से समझोगे तो बिल्कुल ऑप्शन क्लियर हो जाएंगे। Data register, address register, arithmetic register या एक्सेस रजिस्टर। बताइए कौन सा ऑप्शन सही होगा? बिल्कुल ज्ञान वर्मा जी कह रहे हैं कि ऑप्शन ए, और आप लोग जवाब दीजिए। बहुत सारे लोग कह रहे हैं ऑप्शन ए, कुछ लोग ऑप्शन डी भी कह रहे हैं। देखना है सही जवाब क्या होगा। बिल्कुल जल्दी जल्दी से एक बार कमेंट करिएगा। आप सभी लोगों से रिक्वेस्ट है कि कमेंट लगातार करते रहिएगा। आपके कमेंट आपकी इंफॉर्मेशन को और अधिक स्ट्रांग बनाते हैं। अगर आप कंफर्म हो गए कि ये आंसर है तो जब आपको सही आंसर की जानकारी होगी उस टाइम आपके माइंड में ये चीज़ें सेट हो जाती हैं। तो यहाँ पे आपसे कह रहा है कि जानकारी की सामग्री यानी कोई इंफॉर्मेशन आपको सेव करनी होगी तो आप कहाँ पे सेव करते हैं? मेमोरी डेटा रजिस्टर में। बिल्कुल सही जवाब ऑप्शन ए। देखिए ये सभी प्रश्न आपके पिछले सालों एग्जाम में राज, राजस्थान का जब एग्जाम हुआ था उसमें कहीं ना कहीं पूछे गए हैं। कल हमने कई सारे प्रीवियस ईयर पेपर्स को देखा और उसके बाद हमने इस क्वेश्चंस को तैयार किया है। तो बिल्कुल आप यहाँ से ये भी अंदाज़ा लगा सकते हैं कि प्रश्नों को किस हद तक पूछ सकता है, प्रश्नों को किस प्रकार घुमा के पूछ सकता है, किस प्रकार से आपको आने वाली इंग्लिश को हिंदी में रिप्रेजेंट करके आपको क्वेश्चन टफ बना सकता है। तो यहाँ पे आपका सही जवाब होगा क्वेश्चन नंबर टू का ए। क्लियर हो गया सभी को? नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने काफी इजी है। नंबर बी सी डी, ये अल्फाबेट दिया हुआ है बी सी डी, इसका सही पूर्ण रूप निम्न में से कौन सा है? Binary coded decimal, bit coded decimal, binary coded digit या बिट कोडेड डिजिट। बताइए बी सी डी का फुल फॉर्म बताइए, बी सी डी किस लिए स्टैंड करता है, व्हाट इज बी सी डी? चलिए जल्दी से एक बार कमेंट करिए, हम आपके कमेंट्स को देख पा रहे हैं, आप लोग लगातार कमेंट करते रहिए। आज हम आपका देखना चाहते हैं कि आपको कितना चीज़ें क्लियर हो गई। देखो क्वेश्चंस बहुत सारे ऐसे हैं जो कि आपको पिछले क्लासेस में हमने बताया है, ऑलरेडी डिस्कस किया है, तो इन सभी क्वेश्चंस को अगर आप माइंड में रखोगे तो देखो बीसीडी के बारे में हमने ऑलरेडी पिछली क्लासेस में बताया है। बी फॉर होता है binary, B for binary, C for coded and D for decimal. Binary coded decimal. Computer आपका सिर्फ और सिर्फ किस में समझता है बातों को? बाइनरी नंबर सिस्टम में। बाइनरी नंबर सिस्टम यानी कि जीरो और एक में। तो जब कभी किसी अदर नंबर सिस्टम पे आप computer को इनपुट या डेटा देते हैं तो computer उसको पहले चेंज करता है बाइनरी नंबर सिस्टम में, और ये बीसीडी स्टैंड करता है ऑप्शन ए के लिए बाइनरी कोडेड दशमलव।
देखो बाइनरी कोडेड डेसिमल को ही दशमलव लिखा है, बाइनरी कोडेड दशमलव। इस प्रश्न के लिए आपका ऑप्शन ए बिल्कुल सही है। क्वेश्चन थ्री का ऑप्शन ए करेक्ट होगा। चलिए, जिसको नहीं पता है भैया एक बार जल्दी से कॉपी जरूर कर लेना। बीसीडी का फुल फॉर्म लिख लीजिएगा, बाइनरी कोडेड डेसिमल। नेक्स्ट प्रश्न देखिए, question number four. Question number four, इसे मुख्य भंडारण भी कहा जाता है। मेन स्टोरेज किसको कहा जाएगा? एक्यूमुलेटर, नियंत्रण इकाई, रजिस्टर यूनिट या मेमोरी। मुख्य भंडारण, मेन मेमोरी किसको कहा जाता है बताइए? मेन मेमोरी, एक्यूमुलेटर, नियंत्रण इकाई, रजिस्टर यूनिट या मेमोरी। मेमोरी मेन मुख्य भंडारण किसे कहा जाएगा? जल्दी से जवाब दीजिए। क्वेश्चन फोर के लिए सही जवाब क्या होगा? मेन मेमोरी किसको कहते हैं? देखिए सीपीयू, सीपीयू जो होते हैं इसके तीन भाग होते हैं। कौन कौन से? एक होता है आपका सीयू, एक होता है एएलयू और एक होता है MU. Memory unit, main memory. अब मेमोरी यूनिट के अंदर दो तरीके के मेमोरीज आपको दिखाई देंगी, जिसमें एक होगा जिसको हम लोग प्राइमरी मेमोरी कहते हैं। क्या कहते हैं? Primary memory. प्राइमरी मेमोरी को ही मेन मेमोरी भी कहा जाता है। प्राइमरी मेमोरी को ही मेन मेमोरी कहा जाता है। प्राइमरी को ही इंटरनल मेमोरी भी कहते हैं। और जैसे ही आप computer के अंदर डेटा डालेंगे, computer डेटा लेने के बाद इसको प्रोसेस के लिए भेजता है। किसके पास? प्रोसेस के लिए भेजता है सीपीयू के पास। और सीपीयू के अंदर ये तीन प्रकार के सिस्टम लगे हुए हैं। यानी अगर किसी फंक्शन को कंट्रोल करना है तो कौन हेल्प करेगा? Control unit. किसी फंक्शन में कुछ कैलकुलेशन करनी है या अर्थ लॉजिकल काम करने हैं तो आपका हेल्प करता है एएलयू, यानी कि अर्थमेटिक लॉजिकल यूनिट। लेकिन अगर computer के अंदर जैसे ही डेटा जाता है तो computer दो प्रकार से उसको सेव करता है, एक अपने मन से, यानी अगर आप चाहेंगे तो सेव करेगा, और एक अपने मन से, ताकि अगर आप नहीं भी चाहते हैं तो भी वो computer के अंदर सेव होता है। अगर चीजें अपने आप सेव होती हैं तो कहाँ पे सेव होंगी? इंटरनल मेमोरी में, प्राइमरी में या मेन मेमोरी में। इसलिए आपका मेन भंडारण, मुख्य भंडारण कौन सा होगा? मेमोरी यूनिट वाला हिस्सा होगा, और ये ऑप्शन आपके लिए सही हो जाएगा, डी इज करेक्ट आंसर. यहां तक आप सभी को बात क्लियर हो गई। देखिए हमने मेमोरी यूनिट का एक भाग बता दिया, यानी ये computer के अंदर इंस्टॉल्ड होता है।
इसको हम बाहर से नहीं लगा सकते हैं। जो बाहर से लगाएंगे वो सभी क्या हो जाएंगे, एक्सटर्नल। तो जो मेमोरी यूनिट का दूसरा पार्ट है उसको देखिए क्या कहते हैं, एक्सटर्नल मेमोरी। क्या कहेंगे, एक्सटर्नल। एक्सटर्नल के साथ आप उसको सेकेंडरी मेमोरी भी कह सकते हो, सेकेंडरी मेमोरी। अब एग्जाम्पल समझ लो, प्राइमरी के अंदर आ जाएगा आपका रैम, रोम, रजिस्टर, लेकिन सेकेंडरी में आ जाएगा हार्ड डिस्क है, सीडी है, पेन ड्राइव है, मेमोरी कार्ड है, ये सब आपकी सेकेंडरी हो जाएंगी। तो क्लियर हो गया आप सभी को इस क्वेश्चन के लिए सही जवाब कौन सा होगा, ऑप्शन नंबर डी। क्लियर हो गया आप सभी को, क्वेश्चन चार के लिए सही जवाब है ऑप्शन डी। चलिए नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं, question number five. Question number five में क्या कह रहा है कि इसे निर्माण के समय पर प्रोग्राम किया जाता है, यह मेमोरी है। कौन सी है? रोम है, रैम है, प्रोम है, ई प्रोम है। हम आपको इंग्लिश में लिख दे रहे हैं ROM, RAM, P R O M PROM और E PROM, E P ROM, E PROM. बताइए ऐसी कौन सी मेमोरी है जिसे निर्माण, देखो उल्टा लिख दिया है टाइपिंग महोदय ने, भाई यहाँ पे होना चाहिए था प्रोग्राम के समय निर्माण किया जाता है, प्रोग्राम के समय निर्माण किया जाता है। यानी अगर आपको प्रोग्राम बनाना हो, कोई सॉफ्टवेयर बनाना हो, तो आप किस प्रकार की मेमोरी के अंदर बनाएंगे? सॉफ्टवेयर बनाना होगा तो आप किस प्रकार की मेमोरी की सहायता लेंगे, रैम की, रोम की, पी रोम की या फिर ईपी रोम की? जल्दी से इस प्रश्न का जवाब दीजिए, देखना है सबसे पहला जवाब किसका आता है। बिल्कुल आप सभी लोग बहुत तेजी से कमेंट कर रहे हैं। चलिए आज देखते हैं पहला जवाब किसका आता है। चलिए वेरी गुड, वेरी गुड, बहुत बढ़िया। ROM, RAM, P ROM, EP ROM. अब देखो रोम क्या है, रोम एक ऐसी मेमोरी है जिसके अंदर ऐसे प्रोग्राम्स को सेव किया जाता है जिसको आप परमानेंटली computer में रखना चाहते हो। अब परमानेंटली computer में आप किसको रख सकते हैं? परमानेंटली computer में ऐसे ही सॉफ्टवेयर को रखना चाहेंगे जिसको आप फ्यूचर में कभी भी काम में ले सकते हो। यानी रोम की मेमोरी जो होती है वो स्थायी मेमोरी होती है। स्थायी से क्या मतलब है कि कभी भी डिलीट नहीं होगी जब तक आप उसको डिलीट न करें। और ऐसी ही मेमोरी के अंदर हम प्रोग्राम्स को बनाते हैं, क्योंकि प्रोग्राम्स को हमें तब तक न डिलीट करना होता है जब तक हमारी ज़रूरत न पूरी हो जाए। तो ऐसा कोई भी सॉफ्टवेयर सॉफ्टवेयर या ऐसा कोई भी प्रोग्राम जिसको आप computer के अंदर सेव करना चाहते हैं, उसको आप कहाँ पे सेव करेंगे? रोम के अंदर सेव करेंगे। अब कुछ लोग जवाब दे रहे हैं कि पी रोम, बिल्कुल आपकी बात सही है, लेकिन पी रोम को हमने क्या कहा कि इसको, इस सॉफ्टवेयर को कभी इरेज नहीं किया जा सकता है, क्योंकि पी रोम का फुल फॉर्म होता है programmable, programmable read only memory, programmable read only memory, ये इसका फुल फॉर्म होता है। लेकिन ये याद रखिएगा कि प्रोग्राम का निर्माण किस मेमोरी के अंदर किया जाएगा? रोम के अंतर्गत किया जाता है। ठीक, अब रोम के अंदर किस पार्ट में किया जाता है ये अभी नहीं समझना है, बस आप क्लियर रखिए कि जब भी आपसे किसी प्रोग्राम की बात करेगा तो आप सीधे कहाँ चले जाना, रोम पे। और कभी ऐसे काम की बात करें जिसको आप ऐसा नहीं है परमानेंटली नहीं रखना चाहते हो या जिस भी काम पे आप प्रोसेस कर रहे हो, वो सभी चीजें आपकी कहाँ पे सेव होती हैं, रैम पे सेव होती हैं। क्लियर हो गया आप सभी को? चलिए वेरी गुड। नेक्स्ट प्रश्न है, सीडी रोम, सीडी रोम किसे निर्मित करता है? ये राम लिखा हुआ है, ये रोम होना चाहिए। सीडी रोम किसे निर्मित करता है? Compactable read only memory, compact data read only memory, compactable disk only memory या compact disk read only memory. इसका प्रश्न का सही जवाब मुझे कंफर्म है कि आप सभी लोग देंगे। चलिए देखते हैं कितने लोग क्लास में हैं और कितने लोगों के कमेंट, जल्दी जल्दी एक बार कमेंट टाइप करिए। हम देख रहे हैं आप कितने लोग कमेंट कर रहे हैं। ऐसा मत सोचिएगा कि आज हमारा ध्यान आपके कमेंट की ओर नहीं है, हम आपके कमेंट को लगातार देख रहे हैं। आज हमारे सामने एक ऐसी सुविधा लगा दी गई है कि मुझे बिल्कुल अपना मोबाइल टच करने की भी ज़रूरत नहीं है और आज हम आपका नाम नहीं ले रहे हैं, लेकिन हम आपके कमेंट्स को कम्प्लीटली देख पा रहे हैं। चलिए वेरी गुड। सीडी रोम का आप कह रहे हैं सी फॉर क्या होगा? Compact, C for compact disk, compact disk read only memory, compact disk read only memory, यही होगा। इसके हिसाब से सही जवाब होना चाहिए ऑप्शन नंबर, इस क्वेश्चन नंबर सिक्स के लिए सही जवाब होना चाहिए ऑप्शन डी। लेकिन सीडी रोम की क्या खास बातें हैं? सीडी रोम की एक खास बात है कि computer, computer can read.
but can not erase. CD ROM में ये खास बात है कि सीडी के अंदर जो भी चीजें सेव होती हैं उनको पढ़ी तो जा सकती हैं, लेकिन उनको इरेज नहीं की जा सकती हैं। कंप्यूटर सीडी के अंदर चीज़ों को पढ़ा जा सकता है, लेकिन चाहो कि उनको इरेज करके उनको मॉडिफाई कर दें तो ऐसी सुविधा सीडी के अंदर नहीं दी गई है। तो सीडी रोम का फुल फॉर्म हो जाएगा option D is correct, compact disk read only memory. और ये जो मेमोरी होती है ये आपकी 600 से लेकर 700 एमबी तक की चीज़ों को स्टोर कर सकती है। यानी इसकी कैपेसिटी कितनी होती है, 600 से लेकर 700 एमबी। और इसकी बात, बात करें इसकी चौड़ाई की तो इसकी लेंथ होती है 12 सेंटीमीटर। कितनी होती है, 12 सेंटीमीटर। क्लियर हो गया आप सभी को सीडी रोम के बारे में चीजें क्लियर हो गई। चलिए, कुछ भी ऐसा जो आपको लगे कि ये हमारे लिए नया है, बिल्कुल कॉपी जरूर करिएगा। चलिए next question number seven. Question number seven already एक बार बात हो चुकी है इस पे कि वह कौन सी मेमोरी जो प्रति सेकंड कई बार फ्रेश किया जाना चाहिए, रिफ्रेश किया जाना चाहिए। बताइए ऐसी कौन सी मेमोरी है जिसको आप लोग हर सेकंड में रिफ्रेश करने की आवश्यकता पड़ती है? Static RAM, dynamic RAM, EPROM या रोम। क्लियर है, हमने बताया है भाई, ये पिछली क्लास अगर आप देख रहे होंगे तो आपने देखा होगा कि हमने रैम के दो प्रकार बताए थे, जिसमें एक था एस रैम और एक था आपका डी रैम। बताइए सही जवाब कौन सा होगा, कौन सी मेमोरी को बार-बार रिफ्रेश करने की आवश्यकता होती है? जल्दी से एक बार कमेंट करिए इस प्रश्न के लिए सही जवाब क्या होगा। डी फॉर आपका डायनामिक, डी फॉर डायनामिक यानी कि डायनामिक रैंडम एक्सेस मेमोरी, और एस फॉर होता है static, static random access memory. अब ऐसी मेमोरी जिसको बार-बार रिफ्रेश करने की आवश्यकता हो वो आपकी होती है डायनामिक रैम। प्रति सेकंड कई बार रिफ्रेश करने की आवश्यकता होगी वो होगी आपकी डायनामिक रैम। और डायनामिक रैम क्योंकि आपको बार-बार उस पर काम करना होता है, इसलिए comparison to static RAM dynamic थोड़ी कॉस्टली पड़ती है। और डायनामिक रैम ही हमारे जनरली स्मार्टफोन में लगी होती है, इसलिए आप देखते होंगे कि समय-समय पर हमको रैम को रिफ्रेश करना पड़ता है या रैम के अंदर चीज़ें जो सेव हो गई हैं उनको हमें इरेज करना पड़ता है। क्लियर हो गया आपका कि डायनामिक रैम ऐसी मेमोरी है जिसको फ्रेश करने की आवश्यकता होती है। चलिए नेक्स्ट प्रश्न।
हार्ड डिस्क के दोनों पक्ष, देखिए आठवां और नौवां प्रश्न लगभग क्वेश्चन सेम है, जल्दी से एक बार दोनों प्रश्नों को ध्यान में देते हुए आंसर दीजिएगा कि हार्ड डिस्क के दोनों पक्ष किससे लेपित होते हैं? चुंबकीय धातु ऑक्साइड, ऑप्टिकल धातु ऑक्साइड, कार्बन परत या उपरोक्त सभी। हार्ड डिस्क के दोनों साइड, हार्ड डिस्क आपने देखा है कि एक चौकोर संरचना होती है और हार्ड डिस्क computer के अंदर लगाई जाने वाली सबसे बड़ी मेमोरी होती है। ठीक, हार्ड डिस्क के बारे में हम बता रहे हैं कि यह मेमोरी computer के अंदर या computer के बाहर, देखो हार्ड डिस्क आप देखे होंगे कभी-कभी इंटरनल मेमोरी में भी काउंट नहीं होगा, लेकिन computer के अंदर सेव होता है, इसलिए हम लोग हार्ड डिस्क को कह सकते हैं कि ये computer के अंदर की भी मेमोरी है। प्लस अगर आप computer की मेमोरी को बढ़ाना चाहेंगे तो ये आपके हार्ड डिस्क बाहर से भी लगाया जा सकता है। तो यह मेमोरी computer के अंतर्गत computer के अंतर्गत पाई जाने वाली पाई जाने वाली सबसे बड़ी स्टोरेज डिवाइस मानी जाती है, सबसे बड़ी स्टोरेज डिवाइस जानी जाती है। ठीक है, तो सबसे बड़ी स्टोरेज डिवाइस जो होगी वो आपकी होती है हार्ड डिस्क। अब हार्ड डिस्क के बारे में बात कर रहे हैं कि हार्ड डिस्क के दोनों पक्ष यानी हार्ड डिस्क के अंदर जो दोनों साइड होंगे वो किस तरह के प्लेटेड होते हैं, जैसे चुंबकीय धातु होते हैं या ऑप्टिकल या कार्बन या उपरोक्त सभी। बिल्कुल सही जवाब आप लोग कह रहे हैं। बहुत सारे लोगों का कमेंट आ गया कि आठवें का option A is correct answer, क्योंकि देखो मैग्नेटिक स्टोरेज डिवाइस भी कहा जाता है हार्ड डिस्क को, क्योंकि हार्ड डिस्क के दोनों तरफ की प्लेट पर कौन सी परत चढ़ी होती है, वो चुंबकीय धातु ऑक्साइड उस पर लगी होती है, उसका लेप लगाया जाता है, इसलिए हम लोग हार्ड डिस्क को मैग्नेटिक स्टोरेज डिवाइस भी कहते हैं। हमने पहले ही कह दिया कि आठवां और नौवां प्रश्न लगभग दोनों एक ही पैटर्न पे हैं, तो आप सभी लोग एक बार क्वेश्चन नंबर नौ के लिए भी जवाब दीजिएगा। क्वेश्चन नौ हमारे द्वारा बता भी दिया गया, जिसको आइडिया होगा वो इससे आपका आंसर बता देगा। आप जल्दी से एक बार नौ के लिए कमेंट करिए कि कौन सा भंडारण उपकरण सबसे ज्यादा डेटा का संग्रहण कर सकता है।
बताइए जल्दी से, अभी क्लियर हो गया hard disk, floppy flash disk, Blu ray disc या डीवीडी, कौन सी ऐसी मेमोरी है जो कि सबसे ज्यादा डेटा संग्रहण करती है? अभी यहाँ पे बताया कि सबसे ज्यादा डेटा संग्रहण या सबसे बड़ी स्टोरेज डिवाइस कौन सी होती है? हार्ड डिस्क होती है। और हार्ड डिस्क की जो मेमोरी होती है वो किसमें नापी जाती है? टेराबाइट में, टेराबाइट में नापी जाती है हार्ड डिस्क की क्षमता। इसलिए हार्ड डिस्क को computer के अंदर पाई जाने वाली सबसे बड़ी मेमोरी का कहा जाता है। अब हार्ड डिस्क जो भी डेटा सेव करती है वो डेटा कैसा होगा, वोलाटाइल या नॉन वोलाटाइल? अब आप कहेंगे कि नॉन वोलाटाइल होगा, क्योंकि वोलाटाइल तो सिर्फ और सिर्फ एक मेमोरी है। वोलाटाइल कौन सी मेमोरी होती है? रैम। बाकी जो भी मेमोरी आपसे पूछे आंख बंद करके आप लगा देना नॉन वोलाटाइल पे, क्योंकि नॉन वोलाटाइल का मतलब होता है स्थायी, यानी ऐसी मेमोरी जो computer के अंदर परमानेंटली सेव हो जाए और तब तक न डिलीट हो जब तक हम उसको डिलीट न करें। क्वेश्चन नंबर एट और नाइन आपको यहाँ पे सभी हार्ड डिस्क की कंफ्यूजन क्लियर हो गई। हार्ड डिस्क कैसी मेमोरी है, क्या आपकी क्या खास बातें हैं, हार्ड डिस्क की क्षमता क्या होती है, किसमें नापी जाती है, या हार्ड डिस्क के दोनों साइड किससे लेप किए गए होते हैं, तो अब आप कहोगे चुंबकीय धातु ऑक्साइड से। तो आठ और नौ आपका क्लियर हो गया। चलिए क्वेश्चन नंबर टेन पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर टेन क्या कह रहा है कि कैश मेमोरी, कैश मेमोरी किन दोनों के बीच काम करती है? कैश मेमोरी क्या होती है? कैश मेमोरी भी आपकी एक ऐसी मेमोरी है जो कि computer के अंतर्गत आने वाले सभी डेटा को सर्वप्रथम स्वीकार करती है। जैसे ही आपका डेटा इनपुट हुआ, इनपुट होने के बाद डेटा प्रोसेस में जाता है। प्रोसेस में कहाँ पे जाएगा? सीपीयू में जाएगा। प्रोसेस होने के लिए कहाँ पे जाता है? सीपीयू में। और सीपीयू के अंदर ही एक भाग होता है जिसको हम लोग कहते हैं मेमोरी यूनिट, और इस मेमोरी यूनिट में जो भाग होता है उसका नाम होता है मेन मेमोरी, क्योंकि बाकी जो आपकी सेकेंडरी होगी वो तो बाहर होगी। तो मेन मेमोरी, सीपीयू और मेन मेमोरी जो भाग होता है वो कहाँ पे होगा? प्रोसेसिंग यूनिट के अंतर्गत। अब इस सीपीयू और मेन मेमोरी के बीच ही आपकी होती है कैश मेमोरी। अब आप कहोगे यहाँ पे सीपीयू और मेन का कोई भी ऑप्शन नहीं दिखाई दे रहा है। जैसे पहले में दिखाई दे रहा है सीपीयू और रैम, रैम और रोम, सीपीयू और हार्ड डिस्क, इनमें से कोई नहीं। अब देखो ऑप्शन कट कर रहे हैं हम, सीपीयू और हार्ड डिस्क नहीं होगा क्योंकि hard disk is secondary memory. दूसरे में रैम और रोम कह रहा है, पहले चीजें कहाँ जाएंगी, सीपीयू में जाएंगी, तो रैम और रोम आपका खत्म। तो पहले डेटा सीपीयू में जाता है, फिर सीपीयू के बाद देखो सीपीयू में जाता है, सीपीयू के बाद यहाँ से डेटा जाता है कैश में, कैश के बाद डेटा जाता है रजिस्टर में, देन आपका जाता है रैम में, और उसके बाद चीजें आपकी जब परमानेंटली सेव होती हैं तो वो कहाँ सेव होती हैं, रोम में। अब ये कैश आपको कहाँ पे दिखाई दिया, ऑप्शन के हिसाब से बताइएगा, सीपीयू और रैम के बीच में। तो अभी क्लियर हो गया कौन सा ऑप्शन सही है दसवें प्रश्न के लिए, option A is correct answer. Clear हो गया आप सभी को कि कैश मेमोरी क्या होती है, कि जब आप देखो कैश मेमोरी चीजों को अपने अंदर स्टोर नहीं करता है, वो मेमोरी को प्रोसेस करने में हेल्प करता है। चीजें पहले सीपीयू से जाने के बाद कैश में जाती हैं और कैश की स्पीड इतनी तेज होती है कि वो जगह मिलने पर अपने डेटा को रजिस्टर में ट्रांसफर करती है और फिर रजिस्टर से डेटा जगह मिलने पर कहाँ पे ट्रांसफर होता है, रैम में सेव हो जाता है। तो इस प्रश्न के लिए सही जवाब जो है वो है दसवें का ऑप्शन ए। क्लियर हो गया सभी को। चलिए आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर 11 की तरफ, और 11 में आपसे बात कर रहा है कंपाइलर की। कंपाइलर क्या होता है? computer हार्डवेयर का एक संयोजन है, उच्च स्तर की भाषा से दूसरे में अनुवाद करने के लिए एक प्रोग्राम है, मशीन स्तर की भाषा एक उच्च से अनुवाद के लिए प्रोग्राम है, और इनमें से कोई नहीं। कंपाइलर, इंटरप्रेटर और असेंबलर कई बार प्रश्नों में पूछ चुका, और ये इस बार इसलिए ज्यादा बार आपसे दिखाई दे रहा है क्योंकि ये बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न है। कई बार एग्जाम में अक्सर ऐसा देखा गया है, क्योंकि आपको राजस्थान की बात करें तो राजस्थान जो पटवार का एग्जाम होता है उसमें computer के प्रश्नों की संख्या 50 होती है। अब आप दो ही पेपर को टारगेट, अभी ये क्लास चल रही है मेनली आपकी दो पेपर के लिए देख के चलाई जा रही है, एक आपका दिल्ली पुलिस और एक आपका राजस्थान पटवार। दिल्ली पुलिस में प्रश्नों की संख्या 10 होती है, लेकिन यहाँ पे आपके प्रश्नों की संख्या 50 होती है। तो हमें ऐसे प्रश्नों को भी रखना है जो कि कई बार एग्जाम में पूछे गए हैं। और ये प्रश्न आप अगर पेपर उठा के देखोगे तो पिछली साल का जो राजस्थान पटवार का पेपर हुआ था उसमें ये सेम प्रश्न आया था कि कंपाइलर क्या होता है। हमने कई बार क्लियर किया है, लेकिन फिर भी अगर आज कुछ बच्चे हैं जो कि पहली बार हमें दिखाई दे रहे हैं, उन बच्चों के लिए आज हम फिर से एक बार एक्सप्लेन करेंगे कि क्या होता है कंपाइलर।
देखो computer के अंदर दो भाषाएं दिखाई देती हैं, एक होती है लो लेवल लैंग्वेज और दूसरी भाषा आपको दिखाई देती है हाई लेवल लैंग्वेज। लेकिन computer भाई साहब को जो समझ में आता है वो है बाइनरी, यानी ये अलग ही ट्रैक पे हैं। अब लो लेवल लैंग्वेज के अंदर आपकी भाषाएं आएंगी असेंबली, असेंबली और लो लेवल के हाई लेवल के अंतर्गत बहुत सारी भाषाएं होती हैं, जैसे फोरट्रान है, फोरट्रान है, सी प्लस प्लस है, जावा है, बेसिक है, पास्कल है, लोगो है, ये सभी क्या है, हाई लेवल। अब ये जो बाइनरी भाषा computer समझता है, इसी भाषा में एक computer की लैंग्वेज होती है जिसको हम लोग कहते हैं मशीन लैंग्वेज। यानी computer को जो नंबर सिस्टम समझ में आता है वो है बाइनरी, लेकिन इस नंबर सिस्टम पे जो भाषा बनी है उसका नाम है मशीन लैंग्वेज। अब computer किसी भी भाषा को स्वीकार करता है और स्वीकार करने के बाद computer के अंदर लगे हुए सॉफ्टवेयर के माध्यम से उसको परिवर्तित करता है किसमें, मशीन लैंग्वेज में। अब असेंबली को मशीन लैंग्वेज में परिवर्तित करने के लिए आपके पास होता है असेंबलर, आपके पास होता है क्या, असेंबलर। और अदर किसी भाषा को यानी हाई लेवल लैंग्वेज को मशीन में परिवर्तित करने के लिए आपके पास होता है क्या, कंपाइलर और इंटरप्रेटर। क्या होता है, कंपाइलर और इंटरप्रेटर। यानी ये दो और ये एक, ये तीन सॉफ्टवेयर की मदद से ही आप computer की भाषा को परिवर्तित करने में सहयोग ले सकते हैं। अब आपसे क्वेश्चन पूछा था कंपाइलर, तो कंपाइलर का क्लियर हो गया कि हाई लेवल लैंग्वेज को किसमें परिवर्तित करता है, मशीन लैंग्वेज में। तो देखो पहला ऑप्शन आपका कट हो गया, दूसरा ऑप्शन आप तीसरा कट हो गया क्योंकि ये मशीन को कन्वर्ट कर रहा है, ऐसा बिल्कुल नहीं है। दूसरे ऑप्शन में आपसे कह रहा है कि उच्च स्तर की भाषा से दूसरे में अनुवाद के लिए एक प्रोग्राम है, बिल्कुल option B is correct answer. क्यों? क्योंकि यहाँ पे दूसरी भाषा कौन सी होगी, दूसरी भाषा आपकी होगी मशीन लैंग्वेज। तो क्वेश्चन नंबर 11 के लिए जो सही जवाब है वो है ऑप्शन नंबर बी। क्लियर हो गया आप सभी लोगों को। अब अगर आगे आने वाले किसी भी प्रैक्टिस सेट में आपसे कंपाइलर, इंटरप्रेटर और असेंबलर के बारे में पूछेगा तो अब हम उम्मीद करते हैं कि आप सभी लोग इस प्रश्न का सही जवाब आसानी से दे सकेंगे। और ये अब आपके लिए लास्ट बार हमने एक्सप्लेन किया था। आप जितने भी लोग क्लास में नए जुड़ो या अगर आपके कोई मित्र हो, सहयोगी हो जिनको आप बताना चाहो तो आप उनसे बोलो कि प्रीवियस क्लासेस में देखिए, क्योंकि काफ़ी अच्छे से हमने आज की क्लास में आपको एक बार एक्सप्लेन कर दिया है। चलिए नेक्स्ट प्रश्न है जी यू आई।
जी यू आई का क्या अर्थ है? What is the full form of G U I? Gaming user interface, general user interface, graphical user interface या गाइडेंस यूजर इंटरफेस। क्या फुल फॉर्म है जी यू आई का? जल्दी से एक बार कमेंट करिए। Full form G U I, G for क्या होता है? ग्राफिक्स। अब तो एक ही वर्ड बताते ही आपका आंसर क्लियर हो गया। जैसे ही हमने कहा जी फॉर ग्राफिक्स या ग्राफिकल, तो आपका आंसर क्लियर हो गया कि ऑप्शन सी इज करेक्ट, क्योंकि सी में ही बात कर रहा है ग्राफिक्स की, ग्राफिकल यूजर इंटरफेस। और ये एक ऑपरेटिंग सिस्टम पे डिपेंड एक सॉफ्टवेयर है और इनका काम होता है computer और हमारे यूजर, यूजर और हार्डवेयर के बीच में, यूजर और हार्डवेयर के बीच में आपके क्या हेल्प करने के लिए या आप कह लो समायोजन के लिए या computer को सही तरीके से यूजर के द्वारा कैसे चलाना है, इसके लिए जो हेल्प करते हैं वो ये सभी प्रोग्राम हैं। अभी आगे आप लोग सुनोगे जी यू आई, डी ओ एस और भी होते हैं, हम लोग कई क्लियर करेंगे। तो ये आपका हो गया जी यू आई का फुल फॉर्म होता है ग्राफिकल यूजर इंटरफेस, और ये यूजर और हार्डवेयर के बीच में कॉम्बिनेशन या आप कह लो कि हेल्प करने के लिए प्रयोग किया जाता है। क्वेश्चन इलेवन, सॉरी ट्वेल्व क्लियर हो गया। अब देखिए क्वेश्चन नंबर थर्टीन, क्वेश्चन नंबर थर्टीन में वर्ड प्रोसेसिंग के लिए निम्न इकाई के कौन से संबंधित नहीं है? वर्ड प्रोसेसिंग के लिए कौन सा ऐसा शब्द है जो कि संबंधित नहीं है? कौन सा नहीं है? कैरेक्टर नहीं है, शब्द नहीं है, सेल्स नहीं है या पैराग्राफ नहीं है। वर्ड प्रोसेसिंग बताओ भाई, जल्दी से क्लियर आंसर दीजिए एक बार, जल्दी से एक बार कमेंट करिए, देखते हैं सबसे पहला जवाब किसका आता है। बिल्कुल सही, आप लोग कमेंट आ रहा है कि ऑप्शन सी, कुछ लोग कह रहे हैं ऑप्शन ए, कुछ लोग कह रहे हैं ऑप्शन डी, मतलब आंसर में आपके वेरिएशन हो रहे हैं। क्या दिक्कत आ रही है जल्दी से एक बार बताइएगा। देखो आपसे कह रहा है नहीं है, दूसरा आपको ध्यान देना है वर्ड प्रोसेसिंग। वर्ड प्रोसेसिंग किसमें होती है? माइक्रोसॉफ्ट वर्ड में। माइक्रोसॉफ्ट वर्ड का काम होता है किसी प्रकार के डॉक्यूमेंट्स को तैयार करने में मदद करता है, और इस डॉक्यूमेंट को तैयार करने में सबसे छोटा जो इकाई आपकी यूज होती है वो होती है कैरेक्टर। कौन सी इकाई यूज होती है? कैरेक्टर। यानी जैसे आप कहते हो शब्द, सॉरी शब्द नहीं, अक्षर, अल्फाबेट्स। अब जो सबसे छोटी इकाई होती है किसी भी डॉक्यूमेंट की, किसी भी नोटबुक की, किसी भी प्रकार की, तो उसमें सबसे छोटी इकाई कैरेक्टर, और कई कैरेक्टर मिलके आपका निर्माण करते हैं वर्ड का, और वर्ड यानी कि शब्द। अब अक्षर मिलके शब्द बनाए और शब्द मिलकर एक वाक्य बनाते हैं जिसको हम कहते हैं सेंटेंस, और फिर ये सेंटेंस मिलके एक पैराग्राफ बनाते हैं, और फिर ये पैराग्राफ मिलके आपका क्या बनाते हैं, एक डॉक्यूमेंट क्रिएट करते हैं। यानी वर्ड प्रोसेसिंग में आपका कौन सा प्रयोग नहीं हुआ? ऑप्शन सी प्रयोग नहीं हुआ, क्योंकि सेल्स आपका कहाँ पे प्रयोग होता है, एक्सेल के अंदर प्रयोग होता है। कॉलम और रो को मिलाकर जो एक स्ट्रक्चर बनता है उसको हम लोग सेल कहते हैं। लेकिन वर्ड प्रोसेसिंग में आपका character, then word, then sentence, फिर पैराग्राफ और फिर डॉक्यूमेंट बन के तैयार होता है। तो यहाँ पे तेरह का ऑप्शन सी करेक्ट होगा। चलिए हो गया क्वेश्चन नंबर थर्टीन क्लियर हो गया आप सभी का। नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन नंबर फोर्टीन की तरफ। हमने एक क्लास में आपसे फोरट्रान के बारे में बात की थी कि फोरट्रान एक क्या है, हाई लेवल लैंग्वेज है, और फोरट्रान का प्रयोग कहाँ पे होता है, फोरट्रान का प्रयोग गणितीय क्रियाओं को करने में किया जाता है। यानी मैथमेटिकल प्रोग्राम आपको तैयार करना है, कोई कैलकुलेशन प्रोग्राम, कोई लॉजिकल प्रोग्राम रेडी करना है, तो वहाँ पे जो लैंग्वेज यूज होती है वो आपकी होती है फोरट्रान। और फोरट्रान एकमात्र ऐसी भाषा है जिसका प्रयोग सबसे पहली बार किया गया था। फोरट्रान का आविष्कार किसने किया? फोरट्रान का आविष्कार किसने किया? तो फोरट्रान का आविष्कार किया है जॉन बेकस ने। किसने किया? जॉन बेकस द्वारा किया गया। और जॉन बेकस ने फोरट्रान का आविष्कार किया, लेकिन यहाँ पे आपसे फोरट्रान का फुल फॉर्म पूछ रहा है, तो अब आपको क्लियर होगा, क्योंकि फॉर्मूला ट्रांसलेशन यानी कैलकुलेटिव चीजें, कैलकुलेटिव प्रोग्राम के लिए ही फोरट्रान का निर्माण हुआ। ठीक है, क्लियर हो गया क्वेश्चन फोर्टीन क्लियर हो गया आप सभी का। आविष्कार हुआ जॉन बेकस द्वारा। फोरट्रान एक हाई लेवल लैंग्वेज है और फोरट्रान का प्रयोग होता है फॉर्मूला ट्रांसलेशन में। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन, क्वेश्चन फिफ्टीन में कह रहा है कि कौन सी भाषा सीधे अनुवाद के बिना computer से समझ में आती है। देखो भाई, आज तो computer लग रहा है टाइपिंग महोदय फिर से आज हमारे लिए खफा हो गए थे और आज फिर से कई सारी मिस्टेक कर दी। कोई बात नहीं, आप लोग बड़े हो, आप लोग इतनी बड़ी एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हो, तो आप सभी लोग आराम से समझना।
आ, बाद की चीज़ों से नहीं मतलब है। हमें मेनली क्या कह रहा है कि कौन सी भाषा सीधे ट्रांसलेट किए बिना computer को समझ में आती हैं। तो अभी रिवर्स में जाओगे तो अभी हमने आपको बताया था कि computer जिस पे काम करता है वो होती है बाइनरी, और जो बाइनरी के भाषा नंबर सिस्टम पे लैंग्वेज बनी है वो है आपकी कौन सी लैंग्वेज, मशीन लैंग्वेज। तो आपका आंसर ए सही होगा। यहाँ पे आपको कोई भी कंफ्यूजन नहीं होनी चाहिए क्योंकि अभी हमने पिछले क्वेश्चन में इसको क्लियर किया है। तो पंद्रह का हो गया ऑप्शन ए सही। Question number sixteen, question number sixteen में कह रहा है कि त्रुटि की जांच के लिए मूलतः एक कोड बना है A S C double I, और इस कोड में प्रत्येक बाइट की अंतिम आरक्षित बीट्स के कितने बीट्स का उपयोग किया जाता है। अब जनरली एक क्वेश्चन आपसे ये है कि what is the full form of A S C double I, इसका फुल फॉर्म बताइए। इसके साथ ही साथ आपको ये बताना है कि A S C double I जिसका निर्माण हुआ है पुराने समय में त्रुटियों की जांच के लिए, और ये ए एस सी आई कितने बिट के प्रयोग से बनाई गई होती है। तो जल्दी से प्रश्न का जवाब दीजिए। और एक प्रश्न यहाँ पे आपसे हमने भी पूछा है कि फुल फॉर्म आप बताइए A S C double I का। What is the full form of A S C double I. बिल्कुल क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन के लिए जो सही जवाब होगा वो सेवन बिट्स, यानी ये लैंग्वेज आपकी सेवन बिट्स के माध्यम से बनाई गई होती है। और A S C double I का फुल फॉर्म क्या होता है तो यहाँ पे जान लीजिए, American, American standard code for information interchange, American standard code for information interchange. Question number sixteen के लिए सही जवाब है ऑप्शन सी। और A S C double I का फुल फॉर्म क्या होता है ये भी हमने देख लिया। चलिए सिक्सटीन क्लियर हो गया। जल्दी से एक बार जिसको भी नोट करना है नोट करिए, जिसको स्क्रीनशॉट लेना है आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। अब हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। Question number seventeen, question number seventeen, Excel sheet. Excel sheet में कॉलम की चौड़ाई को ऑटो फिट करने के लिए आप क्या करेंगे? क्वेश्चन नंबर सेवनटीन में कह रहा है कि एक्सेल सीट जो कि आपकी एक स्प्रेड शीट सॉफ्टवेयर है एक्सेल, इसमें बनने वाली जो शीट होती है, यानी आपको दिखाई दे रहे हैं हम कि ये ऐसी शीट आपकी एक्सेल होती शीट होती है और इसके ही अंतर्गत हम स्प्रेडशीट सॉफ्टवेयर यानी डेटा को तैयार करते हैं और इसमें ऐसे डेटा को तैयार किया जाता है जिसमें कैलकुलेशंस का प्रयोग करना हो। अब पूछ रहा है कि इसमें किसी भी कॉलम की चौड़ाई को ऑटो फिट करना हो तो आप कौन से ऑप्शन का प्रयोग करेंगे? क्या कॉलम की दाईं सीमा को डबल क्लिक करेंगे, कॉलम के बाईं सीमा पर डबल क्लिक करेंगे, कॉलम हेडर पर डबल क्लिक करेंगे या उपरोक्त सभी? बताइए क्वेश्चन नंबर 17 के लिए सही जवाब क्या होगा? 17 का सही जवाब बहुत इजी है आंसर, जल्दी से एक बार आप बताइए। अगर आप लोग प्रयोग किए होंगे तो आपको पता होगा, अदरवाइज आज चीजें पता चल जाएं तो जब भविष्य में आप लोग नौकरी पा जाइएगा तो कभी आपको डेटा तैयार करना हो तो एक्सेल पे कैसे काम करना है ये आपको आज पता चल जाएगा। क्योंकि देखो कभी-कभी होता है कि चीज़ें आपकी ज़्यादा लिखनी हो लेकिन चौड़ाई कम होती है या लंबाई कम होती है तो आपको वहाँ पे उसको सेट करने की आवश्यकता पड़ती है। वहाँ पे आप या तो कम कॉलम की दाईं सीमा पे, बाईं सीमा पे या हेडर पे कहीं पे भी आप अगर डबल क्लिक कर देंगे तो उसको जितने की आवश्यकता है वो अपने आप स्पेस बन जाता है। तो ये तीनों आंसर आपके करेक्ट होंगे, इसलिए हमारा इस प्रश्न का जो सही जवाब है वो है ऑप्शन डी। ठीक है, कॉलम क्या होता है, रो क्या होता है, तो आपने देखा होगा कि किसी भी क्लास में जब आप पढ़ते थे तो जब हमारी सीटें लगी होती थी तो हम लोग एक सीट, दो सीट, तीन सीट छोड़ के कोई बैठा, चार सीट छोड़ के, तो हम लोग कहते थे हम आज चौथी रो में बैठे। तो ये जो लेटी हुई लाइनें हैं इनको हम लोग कहते हैं क्या, रो। और ये जो आपकी खड़ी लाइनें दिखाई दे रही हैं ये आपकी होती हैं क्या, कॉलम। और अक्सर प्रश्न पूछता है कि ये जो एक स्ट्रक्चर बना कॉलम और रो को मिलाकर इसको क्या कहा जाता है, तो इसको कहा जाता है सेल। क्या कहा जाता है, सी ई डबल एल। ठीक, तो कॉलम्स की लेंथ को बढ़ाने के लिए किसका प्रयोग किया जाएगा, चाहे तो आप बाएं चाहे दाएं या उसके ऊपर कहीं भी क्लिक करेंगे तो उसको जितने स्पेस की जरूरत होगी वो ऑलरेडी फिट हो जाएगा। 17 क्लियर हो गया आपका। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 18। क्वेश्चन नंबर 18 में कह रहा है कि एमएस ऑफिस का वैध संस्करण कौन सा नहीं है। ऑफिस एक्सपी, ऑफिस 2010, ऑफिस मैनेजर या इनमें से कोई नहीं। माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस एक ऐसा सॉफ्टवेयर है जिसके माध्यम से हम अपने विभिन्न प्रकार के उद्देश्यों को पूरा कर सकते हैं, क्योंकि इसी ऑफिस के अंतर्गत तो आपका आता है आ, क्या नाम है, MS Word, MS PowerPoint, Excel, Access, ये सभी आपके वर्ड के ऑफिस के अंतर्गत आते हैं। तो कौन सा ऐसा संस्करण है जो क्वेश्चन नंबर 18 के लिए सही नहीं है?
ये आपके लिए आज का होमवर्क प्रश्न कह सकते हैं। सभी लोग इसके बारे में जानकारी रखते हैं, लेकिन हमें वैलिड संस्करण या वैलिड वर्जन कौन सा नहीं है। क्वेश्चन नंबर 18 के लिए सही जवाब आप बताएंगे, एक बार आप ट्राई करिएगा। कल की तरह आज मैं भी वीडियो के नीचे आपको कमेंट करना है। आप सभी लोग कल के प्रश्नों में सही से कमेंट नहीं किए। कल आपसे कहा गया था, एक प्रश्न दिया गया था जिसका कमेंट बहुत लोगों ने नहीं किया। आज आपसे फिर से हम बोल रहे हैं, क्योंकि अगर क्लास को रेगुलर बनाना है, कुछ चीज़ें यहाँ से गेन करनी है, तो जो भी कुछ हमारे द्वारा आपको वर्क दिया जाए उसको कोशिश किया करिए कि हम सबसे पहले करें। चलिए 18 आपके लिए होमवर्क हो गया। क्वेश्चन नंबर 19 चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 19 में कह रहा है कि निम्न में से कौन सा फंक्शन ऐसी शब्दों की सूची प्रदान करता है जो उन वास्तव में या लगभग ही अर्थ के समान होती हैं। समान कौन सा ऐसा वर्ड आपका होगा, सूची होगी जिसमें कोई भी शब्द हो उसके समान अर्थ या उसका एक्चुअल मीनिंग को रिप्रेजेंट करे। खोजें, बदले, समानार्थक शब्द, वर्तनी और व्याकरण। बताइए कौन सा शब्द होगा, कौन सी ऐसी सूची होगी जिसके माध्यम से आप शब्दों के समान अर्थ या शब्दों का लगभग में अर्थ बता सकते हैं। जल्दी से बताइए क्वेश्चन नंबर 19 के लिए सही जवाब क्या होगा। इजी प्रश्न है, आप समझ लीजिए अगर हिंदी से भी समझोगे तो भी आपके किसी भी शब्द का समान अर्थ बताने के लिए समानार्थक शब्द का प्रयोग किया जाता है, और यही एक ऑप्शन आपके उसमें भी दिया होता है। आपके जब आप वर्ड पैड करोगे तो वहां पे आपके फॉर्मेट ऑप्शन में जाएंगे तो आपको ये सूची दिखाई देगी। चलिए आज का अंतिम प्रश्न क्वेश्चन नंबर 20। आज का अंतिम प्रश्न है क्वेश्चन 20। क्वेश्चन 20 में कह रहा है कि एक डिजिटल हस्ताक्षर है, डिजिटल हस्ताक्षर एक बिट श्रृंखला जो कि संपर्की का नाम है, एक प्रेषक का एक विशिष्ट पहचान, एक प्रमाणीकृत इलेक्ट्रॉनिक जो कि केवल एक प्रेषक जानता है, एक प्रेषक का एक मुद्रित हस्ताक्षर। बताइए भैया, शब्द ऐसे चुने गए हैं कि आपको समझ में थोड़ा देर में आएगा, लेकिन आपका क्वेश्चन काफी आसान है। डिजिटल हस्ताक्षर बताइए क्या होगा। ऐसा संपर्की का नाम होता है, वो हस्ताक्षर किसी का नाम नहीं होता है। जरूरी नहीं है कि हस्ताक्षर में कोई अपना पूरा नाम प्रयोग करे। कभी-कभी कुछ लोग वर्ड का पहला लेटर लेते हुए अपना सिग्नेचर करते हैं। तो पहला ऑप्शन क्लियर है, नहीं होगा।
विशिष्ट पहचान दे रहा है क्वेश्चन नंबर बी में। क्वेश्चन सी में कह रहा है कि एक प्रमाणिकृत इलेक्ट्रॉनिक जो कि केवल एक प्रेषक जानता है, ऐसा नहीं है। बचपन में क्या होता था, कॉपी में बोला जाता था गार्जियन से साइन करा के आना, तो पापा मम्मी साइन खुद ही बना लेते थे क्योंकि जानते हैं। अगर न जानते होते कि पापा पूरा नाम लिखते हैं या शॉर्ट नेम लिखते हैं तो हम कैसे साइन करते, तो ऐसा बिल्कुल नहीं है कि सब लोग नहीं जानते हैं। तीसरे में कह रहा है कि मुद्रित हस्ताक्षर, मुद्रित मतलब होता है प्रिंटेड, भाई प्रिंटेड हस्ताक्षर को आप डिजिटल हस्ताक्षर नहीं कहते हो। क्वेश्चन बी सही होगा, ऑप्शन बी, क्योंकि इसमें कह रहा है विशिष्ट पहचान। विशिष्ट मतलब ऐसा नहीं है कि एकदम यूनिक, जरूरी नहीं है कि जैसे अगर मान लीजिए हमारा नाम, हमारा नाम मान लीजिए रीता है, मान रही है, अभी हमारा नाम ये नहीं है, इतना मत सोचना कि हमारा इतना पुराने जमाने का नाम है। तो अगर हमारा नाम, अगर हमारा नाम रीता होता तो अगर मान लीजिए, मान लीजिए हम सिग्नेचर ऐसे करते, तो जरूरी नहीं है कि पूरी दुनिया में इस तरह की सिग्नेचर सिर्फ और सिर्फ हमारी हो। तो कभी भी ऐसा नहीं कहा जा सकता है कि ये हमारी इंडिविजुअल सिग्नेचर है, ये वर्ल्ड में कोई नहीं करता होगा। लेकिन फिर भी हम एक अलग अपना तरीका बनाते हैं जिसके माध्यम से हमारी सिग्नेचर के माध्यम से ही बहुत चीज़ें आप पकड़ सकते हैं। तो डिजिटल हस्ताक्षर क्या होता है, एक किसी भी व्यक्ति की, चाहे वो सामने दो व्यक्ति हो, चाहे वो किसी की भी हो सकती है, किसी का एक विशिष्ट पहचान ही आपका क्या होता है, डिजिटल हस्ताक्षर। और ये डिजिटल वर्ड क्यों यूज़ किया जा रहा है, क्योंकि किसी टेक्नोलॉजी पे आजकल देखे होंगे आपका ऑनलाइन डिलीवरी करने आते हैं कोई सामान और उसको एक नोट पैड या आपके आईपैड लिए होते हैं, उस पर वो कहते हैं डिजिटल हस्ताक्षर करिए, क्योंकि वहाँ पे आपकी जो भी सिग्नेचर होगी वो डायरेक्ट कंपनी के पास पहुँच जाती है और आपकी जो हाथ वाली सिग्नेचर होती है उसको धीरे-धीरे पहुंचाया जाता है, इसलिए डिजिटल हस्ताक्षर इस समय बहुत प्रचलन में है। तो ये रहे आज के आपके 20 प्रश्न। आई होप आज के प्रश्नों में बहुत सारी चीज़ें जानने को मिली होंगी एक्स्ट्रा, काफ़ी कुछ मज़ा भी आया होगा। तो बिल्कुल ऐसे ही बने रहिए। अब आपके जो है क्लासेस हो सकता है एक दो दिन के लिए कुछ डिस्टर्बेंस हो, क्योंकि ये फेस्टिवल आ गया है, तो बिल्कुल आप सभी लोगों से रिक्वेस्ट है, अगर पॉसिबल होगा तो बिल्कुल क्लासेस आपको दी जाएंगी। फिर भी आप क्लासेस एंजॉय करिए, हम कुछ ना कुछ आपको एडिशनल चीज़ें प्रोवाइड करते रहेंगे और आराम से रहिए। और एक नई चीज़ इन्फॉर्मेशन आपके लिए ये है, जो भी लोग क्लास लाइव देख रहे हो या लाइव के बाद आप ऑफलाइन देखिएगा, तो एक चीज़ ये नोट कर लीजिएगा कि फेस्टिवल के बाद आपके लिए एक बेनिफिट ये है कि अब हम क्लासेस जो लेंगे वो प्रैक्टिस सेट को ख़त्म करते हुए अब हम आपकी क्लासेस पूरी थ्योरेटिकल क्लास लेने जा रहे हैं। तो जितने भी लोग computer में वीक हों या अपने को समझते हो कि मेरी जानकारी थोड़ी अभी कम है, मुझे एग्ज़ाम के लिए और भी तैयार होना है, किसी भी प्रश्न, किसी भी एग्ज़ाम की प्रिपरेशन कर रहे हो, ज़रूरी नहीं है दिल्ली पुलिस या राजस्थान की कोई पटवार का एग्ज़ाम देना हो, किसी भी एग्ज़ाम के लिए आपको बैठना हो जहाँ पे computer के प्रश्न पूछे जाने हैं, तो आप बिल्कुल नेक्स्ट क्लास जो भी होगी वो आपकी थ्योरेटिकल क्लास होगी, तो आप बने रहिएगा इसी तरीके से। और तब तक के लिए आप सभी को thank you, धन्यवाद। आराम से रहिए, एंजॉय करिए अपना फेस्टिवल। शुक्रिया।